अब पेपर में कुछ ऐसे क्वेश्चन भी आएंगे जो आपको बिल्कुल ही नहीं आते होंगे। देखो ये रियलिटी है, है ना, there is no point in like कि हम अपने आप को धोखा दें। आप सबको पता है कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जो आपको पता ही नहीं, आपको कभी सुना ही नहीं, कुछ मतलब उनके बारे में कुछ नहीं पता, क्या करें, तुक्के लगाने पड़ेंगे, बट तुक्के नहीं लगाने हैं, लॉजिकल तरीके से गेस करना है। लॉजिकल तरीके से गेस करना मतलब देखो आपको ये समझना है, ऑटोमेटिक पेपर है, ऑटोमेटिक मतलब सॉफ्टवेयर बेस्ड। जब हम सॉफ्टवेयर में क्वेश्चंस डालते हैं ना तो हम ऑप्शंस को शफल कर देते हैं, और जब हम कोडिंग करते हैं सॉफ्टवेयर बनाते हुए, उसमें एक कंडीशन होती है कि सारे ऑप्शन की जो अकरेंस है वो इक्वल होनी चाहिए। मतलब ऑप्शन ए भी ऑलमोस्ट 25 टाइम्स आए, 25% टाइम्स आए, और option B, option C, option D सब ऐसे ही इक्वल बार आए। आपका पेपर है 180 नंबर का या 180 क्वेश्चन का। आपके पेपर में ध्यान से सुनना, जितने क्वेश्चन आएंगे उनमें से 45, ऑलमोस्ट 45 क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन ए होगा, ऑलमोस्ट 45 का ऑप्शन बी होगा, ऑलमोस्ट 45 का सी होगा और ऑलमोस्ट 45 का डी होगा। मैं ऑलमोस्ट बोल रहा हूं क्योंकि थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, ठीक है। सॉफ्टवेयर बनाते हैं जब तो उसमें तो इक्वली डालते हैं, बट कभी-कभी थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाता है। अब जब आप पेपर करोगे ना तो आपके दिमाग में बैठ चुका होगा यार ए ऑप्शन बहुत बार आ रहा है, यार बी ऑप्शन भी बहुत बार आ रहा है, बट ऑप्शन डी बहुत कम बार आया है। तो जो 10 12 15 क्वेश्चन ऐसे होंगे जिनका आपको कुछ भी नहीं पता, जिनका आपको आता ही नहीं है कुछ, कभी पढ़ा ही नहीं, कभी सुना ही नहीं, उनका लगाना है आपको वो ऑप्शन जो अब तक सबसे कम बार आया है, क्योंकि उसी के चांसेस सबसे ज्यादा है। ठीक है, ध्यान से सुनना, चांसेस उस ऑप्शन के सबसे ज्यादा है चारों में से। आपने 170 या 165 क्वेश्चन अपने आप कर लिए, 10-15 क्वेश्चन का आपको कुछ नहीं पता, उन 10-15 क्वेश्चन में से मैक्सिमम जो करेक्ट होने के चांसेस हैं उस ऑप्शन के हैं जो 165 पिछले क्वेश्चन में सबसे कम बार आया है। यह है लॉजिक, और ये लॉजिक जो है ना, इसी के बेसिस पे ऑनलाइन टेस्ट सॉफ्टवेयर डिजाइन किए जाते हैं। ठीक है, मैंने खुद अपना सॉफ्टवेयर बनाया हुआ है इसलिए मेरे को पता है, क्योंकि हर कोई ऐसी डिजाइन करता है। ठीक है, तो आपको ये समझना है कि सबकी वेटेज इक्वल है, जो आपका अब तक सबसे कम आया है उसको मार्क करो, चांसेस है कि सही हो जाएगा। ठीक है, बाकी आपके ऊपर भी है कि आपको याद कितना रहता है। हो सकता है कि डी आया बहुत बार हो और आपको लग रहा है डी बहुत कम आया है, तो ये आपके दिमाग के ऊपर भी है। ठीक है।